हेलो दोस्तों, मैं हूं पंकज, welcome Amroha में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि जो ऑपरेटर या वीएलई सीएससी से आधार कार्ड का कार्य कर रहे हैं, उन सभी के पास रश्मि मैम द्वारा एक मेल भेजा गया है जिसमें यूसीएल संबंधी कुछ निर्देश दिए गए हैं और उसमें आ, कुछ ऑपरेटर या वीएलई के पास शायद ये मेल नहीं पहुंचा हो या आने वाले समय में शायद उनके पास पहुंच जाए। तो ये मेरे पास आज ये आप देख रहे हैं, मैंने मेल खोल चुकी है। मेरी ईमेल पर ये आज ही तीन बज के सात मिनट में मेरे पास रिसीव हुआ है। और इसके बारे में आपको बता दूं कि इसमें सीएससी के वो निर्देश हैं जो जो सभी को फॉलो करने हैं और जिन जो जो भी एल या ऑपरेटर इन्हें फॉलो करेगा उनका ही आधार का कार्य चलेगा, इनका ये मानना ये कह रहे हैं। और दूसरी बात, अगर कोई गलती करता पाया जाता है तो उसके लिए इन्होंने दंड के बारे में भी बता रहे हैं कि वह दंड का भागी होगा या उस पर जुर्माना भी लगाया जा सकता है। जैसे कि आप ये देख रहे हैं, पहली लाइन में इन्होंने बताया है, ये आपको मैं मार्क करके दिखा दूं। ये देखिए, सबसे ऊपर लिखा है यूसीएल सेवा के बारे में महत्वपूर्ण निर्देश। ये रश्मि मिश्रा द्वारा भेजा गया है, जो हमारी मैम है उन्होंने भेजा है ये। प्रिय वीएलई, aadhaar ucl पर काम करते समय कृपया निम्नलिखित बिंदुओं का पालन करें। इसे ध्यानपूर्वक पढ़ें और इन निर्देशों का निर्देशों और शर्तों का पूर्णतः पालन करें। मतलब ये जो निर्देश दिए हैं इन्हें जो है पूर्ण रूप से मानना है। सबसे पहला निर्देश है, सीएससी बीसी द्वारा चलाए जा रहे Aadhaar online demographic update centre में रेट चार्ट बाहर और अंदर दोनों जगह होना चाहिए। मतलब जो रेट लिस्ट है सीएससी वाली वो दोनों जगह होनी चाहिए। उसके बाद नंबर दो है, पंजीकृत सीएससी बीसी केंद्र पर ही यूसीएल का कार्य करना है, अन्य किसी जगह पर जाने पर सेंटर निरस्त कर दिया जाएगा। हालांकि जो स्टैटिक आईपी के साथ दूसरे स्थानों पर जाना पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि स्टैटिक आईपी अगर मिलेगी ब्रॉडबैंड के साथ तो जाना पॉसिबल नहीं है। पर ऐसा अगर उन्हें लग रहा होगा तभी इन्होंने लिखा है कि अगर आप दूसरे स्थान पर जाते हैं तो आपका सेंटर बंद कर दिया जाएगा। मैं उनसे कहना चाहूँगा अगर ऐसा है, मुझे तो लगता नहीं कि लोग इधर उधर जाके काम कर रहे हैं, पर ये लिख रहे हैं तो शायद इनके पास कंप्लेंट पहुंची होगी। और ऑपरेटर सिंक करते टाइम ये बहुत ज़रूरी इस, इस, इस बात पर ध्यान दें, क्योंकि ऑपरेटर सिंक करते टाइम शुरू में स्टार्टिंग में जब हमारा आधार कार्ड का कार्य शुरू हुआ था तब हमें बताया गया था कि csc aadhaar लिखना है आपको, csc aadhaar center लिखना है। पर अब उस उस स्थान पर इन्होंने नाम चेंज कर दिया है। ऑपरेटर सिंक करते समय सेंटर का नाम CSC Aadhaar demographic update centre ही भरें, ताकि यूआईडीएआई की टीम अगर आ, किसी जिले या क्षेत्र में जाए तो उन्हें पता चले कि ये सेंटर सीएससी द्वारा निर्धारित है और ये सेंटर अन्य एजेंसियों द्वारा निर्धारित है। इसलिए ऐसा कराया कराया गया है क्योंकि यूसीएल में केवल अपडेट हो सकता है, अन्य तो होने का मतलब ही नहीं बनता है।
चौथे नंबर पर ये बता रहे हैं यूआईडी, फोर्थ नंबर में कह रहे हैं कि देखिए आप दिख रहा होगा सबको, यूआईडी सीएससी एसपीवी टीम द्वारा वीएलई यूसीएल के केंद्र पर भी दौरा किया जाएगा। अगर कोई भी दुर्व्यवहार करता हुआ पाया जाता है या आधार अपडेट अपडेट के लिए अतिरिक्त शुल्क लेता है तो यूसीएल केंद्र और सीएससी आईडी तुरंत रद्द कर दी जाएगी। मतलब उस ऑपरेटर की दोनों सर्विसें बंद कर दी जाएंगी, ना कि आधार। उसके बाद पाँच नंबर पे है, पाँच नंबर कॉलम है आपके सामने दिख रहा है, जिन्हें सेंटर मिलने वाला है शायद उनके पास नहीं गया हो, पर मैं आपको बता दूं कि इन्हीं दिशा निर्देशों का सभी पालन करें। पाँच नंबर पर है आधार अधिनियम 2016 के अनुसार संबंधित बीसीवीएलई के खिलाफ भी एफआईआर दर्ज की जा दर्ज, दर्ज की जा सकती है। ये इसलिए है कि अगर आप इन निर्देशों का पालन नहीं करता करते हैं तो आपके साथ एफआईआर भी दर्ज की जा सकती है। और नवीनतम यूआईडीएआई ओएमयू के अनुसार दिनांक छः चार दो हज़ार इक्कीस ऐसे मामले में भ्रष्टाचार की प्रति घटना पचास हज़ार या एक लाख रुपए जुर्माना उन पर लग या उनका लगेगा। छः नंबर का ये ऑप्शन आपने देख लिया है। सात नंबर है सिर्फ ओरिजिनल दस्तावेज पर ही कार्य करना। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट, ये सात नंबर जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सिर्फ ही सिर्फ आपको ओरिजिनल दस्तावेज ही स्कैन करने हैं, ब्लैक एंड वाइट कॉपी या कलर फोटो कॉपी बिल्कुल नहीं करनी है। आपको ओरिजिनल ही डॉक्यूमेंट स्कैन करने हैं और इस पर आपको बहुत से ज़्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि अगर आप सभी निर्देशों को पालन करते हैं तो आपका सेंटर मेरे हिसाब से कभी बंद नहीं होगा। आप आ जाते हैं आठ नंबर पर। आठ नंबर, लगातार बोले जाने के बाद भी लोग यूआईडीएआई नियम के विरुद्ध कार्य कर रहे हैं और आपके प्रत्येक इनरोलमेंट की समीक्षा यूआईडीएआई द्वारा की जाती है, अतः नियमों का के अनुसार कार्य करें। आठ नंबर में भी बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई है इन्होंने। नौ नंबर में बता रहे हैं यदि किसी व्यक्ति विशेष के पास कोई दस्तावेज नहीं है तो आप इस दशा में यूआईडीएआई द्वारा दिए गए फॉर्मेट का ही उपयोग करें हैं, यानी कोई दस्तावेज मान्य नहीं होंगे, मतलब कोई अन्य दस्तावेज मान्य नहीं होंगे और उसका भी बड़ी नियमों के अनुसार पालन करें, उसके बहुत सख्त से नियम है यूआईडीएआई फॉर्मेट के। उसके बाद दस नंबर पर आ जाते हैं, केंद्र पर सभी रजिस्टर आवश्यक रूप से बनना है, नहीं पाए जाने पर सेंटर नष्ट किया जाए किया जाएगा। मतलब जो आप इनरोलमेंट पर डे करते हैं आपको उसकी प्रत्येक एंट्री जो है अपने रजिस्टर में नोट कर ले करनी है और रजिस्टर को मेंटेन रखना है। ये नहीं कि आज कर ली फिर चार दिन बाद कर ली, बराबर आपको लगातार उसमें मेंटेन करना है। उसके बाद सॉफ्टवेयर टेम्परिंग ई रबड़ प्रिंट का उपयोग की सूचना पर C S C I D और यूसीएल I D दोनों ब्लॉक की जाएंगी। ग्यारह नंबर का कॉलम, कुछ समझ नहीं आया मुझे, हालांकि टेम्परिंग रबड़, रबड़ का फिंगरप्रिंट कुछ ऐसे करके बता रहे हैं, शायद ये मुझे लगता नहीं पॉसिबल हो, किसी के पास हो या नहीं हो, मैं कह नहीं सकता इसके बारे में। बारह नंबर पर आ जाते हैं, प्रत्येक बीसी को रोजाना पांच लेन देन अपने बीसी कोड से करना अनिवार्य है। ये मैंने आपको पिछली वीडियो में बता ही दिया था कि ये जरूरी है, और देखिए इनका निर्देश भी आ चुका है। मैंने ये कहा था कि आपको अपने बीसी कोड पर लेन देन भी पर डे करना जरूरी है। और तेरह नंबर कॉलम जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपके लिए और सभी सीएससी ऑपरेटर जो आधार कार्ड का कार्य कर रहे हैं, मेरे चैनल पर वो कमेंट्स कर करते हैं कि आधार का कार्य किस टाइम से किस टाइम करें। ये ईमेल में सेकंड टाइम अपडेट हुआ है, मतलब सेकंड बार बताया गया है कि इन निर्देशों का पालन करना है। आधार कार्य करने का निर्धारित समय सुबह नौ बजे से, मैं आपको बता दूं कि सुबह नौ बजे से आपको आधार का कार्य करना है और शाम छः बजे तक करना है। इससे पहले या इसके बाद आप बिल्कुल भी कार्य ना करें, इस इन्होंने साफ साफ कह दिया है। और रोजाना सोमवार से रविवार, मतलब प्रत्येक दिन आप आधार कार्ड का कार्य कर सकते हैं, गजटेड हॉलीडे को छोड़कर, जो भारत के हॉलीडे हैं बड़े, उन्हें छोड़ करके आप प्रतिदिन इसमें कार्य कर सकते हैं। उसके बाद इन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट्स, मतलब कुछ फाइलें अटैच करके भेजी हैं जो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, इन्होंने कुछ सपोर्ट के लिए बताया है, प्रत्येक सेंटर के लिए अनिवार्य है। ये सपोर्ट दिया है इन्होंने कुछ, और स्टेट का एड्रेस दिया है। नीचे देखिए यहाँ पर यूज़र मैनुअल दिया है, किस किस तरीके से आपको सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है और क्या करना है। बिना मशीन के सिंगल फिंगरप्रिंट आए थे, मतलब उसके बारे में आपको बताइए, लगभग सभी के बारे सभी को आपको पता है कि क्रेडेंशियल कैसे बनानी है, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, हार्ड कॉपी कैसे भेजनी है, और ये सारे निर्देश उसमें दिए हैं न्यू के लिए, न्यू का क्या प्रोसेस कर सकते हैं। सेकंड अटैचमेंट जो है वो इनरोलमेंट फॉर्म है, अपडेट फॉर्म, जो मैंने आधार अपडेट फॉर्म या इनरोलमेंट अपडेट फॉर्म भी कह सकते हैं, क्योंकि इनरोलमेंट नए का होता है, पर नए के लिए और करेक्शन के लिए दोनों के लिए यही फॉर्म होता है। इसके बारे में भी मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया, आप उसे देख सकते हैं, इस फॉर्म को फिल करना। दूसरे नंबर पे वैलिड डॉक्यूमेंट्स लिस्ट, मतलब किस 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 आईडी से आप क्या सुधार कर सकते हैं, ये लिस्ट इन्होंने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट दिए। कुछ लोग इसे नहीं निकाल पाते हैं जो नए ऑपरेटर हैं, और निकाल भी पाते होंगे, पर उन्होंने सहजता के लिए ऑपरेटर की ताकि दिक्कत ना हो और आसानी से वो काम कर ले, उन्होंने इसमें मेल में लिखा है। दूसरे नंबर पे उन्होंने बताया है कि बैनर जो डियर मतलब सपोर्ट का जो बैनर है, ये भी आपको अपने सेंटर पे लगाना है। और उसके बाद इन्होंने रजिस्टर का फॉर्मेट दिया है। तो रजिस्टर का फॉर्मेट ये कह रहे हैं सीरियल नंबर लिखना है पहले, इनरोलमेंट आपके कितनी संख्या तक हो गए हैं, उसकी डेट लिखनी है, रेसिडेंट का नेम लिखना है, आधार में उसने क्या कराया वो लिखना है, अमाउंट सर्विस का वो लिखना है, रेसिडेंट का मोबाइल नंबर लिखना है और उसके सिग्नेचर कराने हैं, सिग्नेचर। और उसके बाद अन्य कोई अन्य अन्य टिप्पणी आप इसमें लिख सकते हैं या उसने क्या ठीक कराया आप उसमें लिख सकते हैं। हालांकि मैंने भी इस रजिस्टर बना रखा है, पर मैंने कुछ एंट्रियाँ इसकी दाएं बाएं कर रखी हैं। उसके बाद ये आपको दिख रहा है बैनर, ये इनसाइड के लिए हैं और ये आउटसाइड के लिए हैं। मतलब सीएससी के जितने भी आधार कार्ड के सेंटर हैं वो इसे इधर ये आउटसाइड के लिए हैं और ये इनसाइड के लिए हैं। इनके सभी निर्देश मैंने आपको अच्छे से समझाए हैं और सभी के पास लगभग मेल आ चुका है। और मैं आपको एक बार फिर बता दूं कि सुबह नौ बजे से शाम छः बजे तक कार्य करना है। ये 2021 में इन्होंने अपडेट कर दिया था, मेल आया था मेरे पास, उस पर भी मैंने वीडियो बनाया है, बनाया था टाइम को लेकर के। और इन्होंने आज साफ साफ स्पष्ट कर दिया है। जो लोगों का भ्रम था कि उसने कह दिया कि दस बजे से करना है या उसने कह दिया चार बजे से करना है, कुछ लोगों में भ्रम था कि चार बजे तक करना है या आठ बजे से करना है। आज उनका भ्रम दूर हो चुका है, उनके पास मेल आकर के और मेरे पास भी मेल आ गया, संतुष्टि हो गई है कि हाँ आप नौ बजे से शाम छः बजे तक कार्य कर सकते हैं। अगर आपको कोई अन्य क्वेरी के लिए वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। अगर आपके पास ये ईमेल आ चुका है तो अच्छी बात है, अगर नहीं आया तो आप इन निर्देशों को अच्छे से फॉलो करें। अगर आपका सेंटर चालू होने वाला है तब भी इन पर ध्यान रखें, ध्यान दें। और बाकी रिक्वायरमेंट तो इनकी अलग है जो सेंटर पर होनी चाहिए। जो अटैचमेंट मेल है या आपको दिखा दूँ, इसमें यही दिखाया गया है कि कैमरा होना चाहिए। और देखिए देखिए यूसीएल सर्विस के लिए सीएससी बैंक बीसी और वीएलई के पास स्वयं आधार सर्टिफिकेट होना चाहिए। रजिस्ट्रेशन इस पे जाके करें, हार्ड कॉपी यहाँ भेजें। सफलतापूर्वक के बाद क्रेडेंशियल मेल आपको प्राप्त होगा। मतलब जब आरओ से आपकी क्रेडेंशियल बन जाएगी तो आपको मेल प्राप्त होगा। और इस प्रक्रिया में समय लगता है, ब्लैक लिस्ट सुपरवाइजर या क्रेडेंशियल बन, बनना संभव नहीं है। मतलब जो ब्लैक लिस्ट हो चुके हैं या उनका सेंटर बंद हो गया किन्हीं कारणों की वजह से, तो उनकी क्रेडेंशियल नहीं बनेगी। क्रेडेंशियल बनने की सूचना सीएससी स्टेट टीम को मिलने के बाद आपकी स्टैटिक आईपी वेरीफाई कर वाइट लिस्ट करने के लिए भेज दिया जाता है। मतलब जब आपकी क्रेडेंशियल बन जाती है और उसी जिसमें आप स्टैटिक आईपी डाल के लिखते हैं वो क्रेडेंशियल बनने के लिए भेज दी जाती है। स्टैटिक आईपी वाइट लिस्ट होने के बाद आपसे स्टेट टीम द्वारा मशीन रजिस्टर के लिए तुरंत संपर्क किया जाता है। तो इसमें थोड़ी सी टाइम लगता है, इसमें इन्होंने पहले ही कह दिया था। और देखिए note, Aadhaar machine successful register होने के बाद आपकी डिटेल्स एल टू प्रोसेस के लिए पुनः U I D I R O भेजी जाती है, जिसमें सात से दस दिन का समय लगता है। और एल टू पूरा होने के बाद आपको आपको शुरू करने हेतु मेल के माध्यम से सूचित किया जाता है। उसके पश्चात आप काम शुरू कर सकते हैं। कुछ लोग मुझसे कमेंट्स करके पूछते थे कि एल टू कब होगा, एल टू कब होगा। एल टू इन्होंने साफ साफ मेल में लिखा है कि सात से दस दिन एल टू की प्रोसेस में लगते हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण मेल ये प्राप्त हुआ है हमें और इसमें हम आसानी से इन्हें फॉलो कर सकते हैं। और इसमें देखिए सॉफ्टवेयर इंस्टॉल इंस्टॉल करने के बारे में भी बताया कि आप इसे कैसे कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये मेल सभी को प्राप्त हुआ है, अगर नहीं हुआ है तो मैं इसके बारे में मैंने आपको बता दिया है, आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो अगर आप किसी क्वेरी या जानकारी के लिए आप मुझे कमेंट्स करें, मैं आपको वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इसी तरह मेरे चैनल पर बने रहिए, अपना प्यार देते रहिए। आप सभी का धन्यवाद।